हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Bhavna rasoi में। सर्दियों का टाइम है और बहुत अच्छी अच्छी gajar, लाल लाल gajar मार्केट में मिल रही हैं, तो मैं भी लेकर आई थी, लेकिन बहुत दिन मतलब चार से पाँच दिन पड़ी रह गई, तो मेरी gajar थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई, तो इसीलिए आज इसका अच्छे से इस्तेमाल कर लेते हैं। तो मैंने इनको धोकर अच्छे से छील लिया है और इसके छिलके मैंने हटा दिए हैं दोस्तों। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडर का जार लिया है और सबसे पहले तो हम गाजरों को इस तरीके से बारीक टुकड़ा कर लेते हैं, क्योंकि gajar जब सॉफ्ट हो जाती है उसके बाद उसके कद्दूकस करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसी तरीके से हमें सारी गाजरों को टुकड़े कर लेना। अगर आपके पास बारीक चॉपर है तो आप उस चॉपर में डालकर उसको बारीक बारीक चॉप कर सकते हैं, और अगर आप चॉपर में नहीं डालना चाहते तो इस तरीके से एक ग्राइंडर का जार ले लीजिए और इसमें इसको दरदरा पीस लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, एकदम से फाइन पेस्ट नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो मैं थोड़ा-थोड़ा डालते हुए इसको चॉप कर रही हूँ दोस्तों, बारीक एकदम से दरदरा पीस लेना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने बारीक से इसको दरदरा पीस लिया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने पीसा है, इसको पेस्ट नहीं किया है। चलिए अभी आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस के ऊपर और इसके अंदर सबसे पहले तो हम डालेंगे suji. तो मैंने यहाँ पर आधा कप suji का इस्तेमाल किया है। जी हाँ दोस्तों, आप देखिएगा आज की रेसिपी बहुत ही गजब की होने वाली है। तो यहाँ पर मैंने suji डाल दी है और अभी इसको हमें करना है ड्राई रोस्ट। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए इस तरीके से। दोस्तों suji ख़राब नहीं हो उसके लिए मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करके रखती हूँ, यानी कि लौंग भी आप ऐड करके रख सकते हैं, लेकिन लौंग की खुशबू बहुत तेज़ होती है, इसलिए मैं इसके अंदर दालचीनी डालकर रखती हूँ, तो जिससे कि हमारी suji जल्दी ख़राब नहीं होती है और लॉन्ग टाइम तक अच्छे से रहती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इसको हमें रोस्ट कर लेना है और जब तक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे तब तक हमें इसको रोस्ट करना है और इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा। आज हम बना रहे हैं gajar और suji की barfi, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है दोस्तों। खाने में इसका टेस्ट बहुत ही गजब का आता है, यकीनन आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। gajar का halwa, तो gajar की हमने बहुत सारी रेसिपी पहले भी ट्राई की होगी, लेकिन ये रेसिपी बहुत ही नई है और यूनिक है, बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो आप देख सकते हैं हमारी suji रोस्ट हो चुकी है और इसके अंदर एक अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। अब इसको हम निकाल देते हैं और इसका थोड़ा सा कलर भी, ज़्यादा कलर चेंज नहीं होने देना है दोस्तों, हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो भी चलेगा, लेकिन खुशबू अच्छी आनी चाहिए, तब तक हम समझ जाएंगे कि हाँ हमारी suji अच्छे से सीख चुकी है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, घी डाल देंगे कढ़ाई के अंदर। सेम उसी कढ़ाई में मैंने घी डाल दिया है, तो करीब यहाँ पर दो से तीन चम्मच मैंने घी का इस्तेमाल किया है।
चलिए, क्योंकि घी का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है, आप चाहें तो वनस्पति घी या फिर तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हलवे का जो टेस्ट होता है वो ज़्यादातर घी में ही अच्छा लगता है। कुछ भी मीठा हम जब बनाते हैं तो उसका टेस्ट घी में ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरीके से हमें सारी गाजरों को इसके अंदर डाल देना है और इसको हमें भूनना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से चलाते हुए हमें इसको भून लेना है। और ये देखिए एक टुकड़ा इसके अंदर थोड़ा सा गाजर का रह चुका है तो मैंने निकाल दिया है उसको। इस तरीके से हमें इसको भुनना है और अच्छे से खुशबू आने देनी है और गाजर भी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। गाजर के अंदर एक थोड़ा सा मॉइस्चर होता है, उसके अंदर पानी होता है, तो वो गाजर अपने आप में सॉफ्ट हो जाएगी। इसमें पानी नहीं डालना है दोस्तों। और यहाँ पर मैंने एक कप से थोड़ी सी कम मैंने यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल किया है और इस तरीके से हमें चीनी डाल देनी है। आप चाहें तो इसकी जगह पर बूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर चीनी को पीसा नहीं है, डायरेक्ट चीनी का इस्तेमाल किया है। तो इस तरीके से हमें चीनी को मेल्ट होने देना है और चीनी मेल्ट हो जाए तब तक हमें इसको चलाना है। चलिए दोस्तों, चीनी हमारी मेल्ट हो चुकी है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे दूध। जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ा हल्का गर्म दूध है, एकदम से ठंडा नहीं है। पहले इसको मैंने उबाल दिया था और ठंडा होने के लिए रख दिया था। उसके बाद जो हल्का सा गुनगुना रह गया तभी इसके अंदर हमें ऐड करना है दोस्तों। तो इस तरीके से हमें दूध को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए दूध अच्छे से मिक्स हो चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं। अभी इसको हमें करीब दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर, फ्लेम को कम रखिएगा दोस्तों, हाई मत रखिएगा। तो इस तरीके से मीडियम फ्लेम पर ढककर इसको पका लेना है। तो आप देख सकते हैं तीन मिनट, तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसको ढककर रख दिया था दोस्तों। और आप देख सकते हैं दूध भी और गाजर भी हमारी सॉफ्ट हो चुकी है और दूध भी इसके अंदर थोड़ा सा सूखने लगा है। अब हम डालेंगे इसके अंदर suji. जी हाँ दोस्तों, जो suji हमने रोस्ट कर कर रखी थी वही इसके अंदर ऐड कर देंगे और इस तरीके से हमें चलाते रहना है। आप देख सकते हैं, ये देखिए suji बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है दोस्तों, अपने हिसाब से ही डालिएगा। अगर ज़्यादा है गाजर तो आप suji का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कम ही डालिएगा। अब देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने सॉरी नारियल का बुरादा ले लिया है दोस्तों। जी हाँ, तो आप चाहें तो डेसिकेटेड कोकोनट भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर जो नारियल का बुरादा घर पर तैयार किया था वो वाला ही लिया है।
और मैंने पहले भी आपको नारियल का तेल बनाना भी बताया है दोस्तों, तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और मैंने इसके अंदर करीब दो पिंच इलायची पाउडर ऐड कर दिया है। अगर आपको टेस्ट अच्छा लगे इलायची पाउडर का तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। और इसके अंदर मैंने करीब दो चम्मच ही मिल्क पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो दूध की जो मलाई है उसको भी फेंट कर डाल सकते हैं दोस्तों। और नहीं है अगर तो आप मिल्क पाउडर डालिए, या फिर इसकी जगह पर अगर आपके पास मावा है तो वो भी आप इसको डाल सकते हैं। और अगर मावा भी नहीं है, मिल्क पाउडर भी नहीं है, तो दूध को थोड़ा गाढ़ा कर लीजिएगा और फिर इसके अंदर आप दूध को डालिएगा, तो भी अच्छा सा टेस्ट आएगा मावे जैसा। तो आप देख सकते हैं suji हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और gajar भी सभी हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। अभी हम इसको करीब दो से तीन मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तो इस तरीके से हमें ढककर पका लेना है। तब तक एक छोटा सा काम कर लेते हैं दोस्तों। एक थाली ली है मैंने यहाँ पर और इसके अंदर हमें घी से ग्रीस कर लेना है ताकि जब हम barfi को जमाएं तो barfi हमारी आसानी से निकल सके। तो चलिए दोस्तों, दो से तीन मिनट हो चुकी हैं और इसको आप देखिए, ये देखिए लुक भी बहुत ही अच्छा आया है और barfi हमारी जमने के लिए तैयार हो चुकी है दोस्तों। इस तरीके से ये देखिए। चलिए अभी हम इसको उतार लेते हैं और सीधा डालेंगे थाली में। तो आप देख सकते हैं थाली के अंदर हमें इसको ट्रांसफ़र कर लेना है और फैला लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें फैला लेना है। इस सिलिकॉन का स्पेचुला हो उससे आप फैलाइएगा तो बहुत जल्दी अच्छे से आपका barfi चिकना हो जाएगा ऊपर से। और ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं। चलिए barfi हमारी जमने के लिए रेडी हो चुकी है दोस्तों। इसका रख देते हैं और इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स यानी कि पिस्ता और बादाम का कतरन लिया है दोस्तों मैंने यहाँ पर। तो इस तरीके से हमें पिस्ता और काजू का कतरन डाल देना। आप चाहें तो इसके ऊपर केसर और अदर ड्राई फ्रूट्स भी जो आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं। और इस तरीके से हमें स्पेचुला की मदद से दबा देना है ताकि वो अंदर चिपक जाए और इसको दो से तीन घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे तो जम जाएगा दो से तीन मिनट, तीन घंटे में, सॉरी। चलिए दोस्तों, दो से तीन घंटे बाद हम इसको कट करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक चाकू की मदद से हमें इसको कट कर लेना है। तो इस तरीके से हमें काट लेना है barfi को। बहुत ही आसानी से कट रही है, आप देख सकते हैं दोस्तों, और जम भी गई है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें barfi को निकाल देना, बहुत ही आसानी से निकल जाएगी।
ये देखिए दोस्तों, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आपके लिए नए नए ऐसे ही वीडियोस लाती रहती हूँ दोस्तों, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो में कौन सी गड़बड़ आपको लग रही है, जो वीडियो आपको पसंद नहीं आया, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए इस barfi का आनंद लीजिए और बहुत ही स्वादिष्ट barfi बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं सर्दियों का टाइम हो और ये barfi आपको ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।